तो गाइस हमने आपके स्मार्टफोन के लिए काफी अच्छे अच्छे अडेप्टर और चार्जिंग केवल दिखा है तो आज हमारे पास है एमजोन बेसिक का 100W का चार्जिंग अडप्टर जिसे आप अपने स्मार्टफोन अपने टैबलेट अपने मैकबूक अपने लैब्टोप अधर किसी भी चीज को चार्ज असानी से कर सकते हैं क्योंकि इसमें आपको 100W का पावर डिलिवरी देखने को मिल जागा फास चार्जिंग चली तो से मेल बात करते हैं कि मैंने वीडियो में पिछले वीडियो में आपको एक केवल दिखाया था जिसकी फास चार्जिंग थी इसमें LED डिस्प्ले था वो केवल हमारे पास है दे 100W की तो मैं यहाँ पर 100W का आप लोग के लिए अडेटर लेकर आया हूं और सबसे पहले जरूरी बात में पता दों दोस्तों कि यह वीडियो किसी भी तरह का स्पोंसर नहीं है यह मैं प्रोड़क्त खुद खईता हूं और मैं आपको खुद इसका रिब्यू अन्बोक्सि करते हैं बीना देरी किये हुए सबसे पहले हमारी यहां पर बॉक्स है तो बॉक्स को सद में और अन्बोक्सिंग करने में यहां पर थोजा उपर का हट गया फिर भी आपको यहां पर इसकी नेट क्वांटिटी एक उनिट इसमें नेम जो है एमजन बेसिक चार्जर 100W पैक इसमें बॉक्स में आपको देखने को मिल जाएगा सिर्फ एक चार्जिंग एडप्टर इसकी MRP दोस्तो 7999 दी गई है पलेकिन यह आपको इससे भी कमदाम में मिलेगा और इसका प्राइस क्या होने वाला है यह मैं आपको वीडियो के लाश्ट में जरूर बताऊंगा इसल चाईना अब बात करते हैं का मिलने वाला है और आपको सबसे ऐसी तरीक देखने के मिलेगा यहाँ पर एमजोन बेसिक जो साफ साफ यहां लिखा हुआ आप देख सकते हैं कैमरा में आपको दिखा रहा हूं यहां पर एमजोन बेसिक 100W GAN Fast Charger और गेन क्या होता है यह मैं आपको वीडियो के आगे मैं बताता हूं इसको आप देख सकते हैं यहां पर इसका मोडल नमबर लिखा हु हुआ है और जो इनपूट आप यहां पर देख रहे हैं आउट्पूट इनपूट यह आपको एडप्टर में भी बैक साइड में देखने को मिल जागा चलिए सब फिर आगे बात करते हैं यह सब की सबसे पहले यहां पर प्रोड़क्ट को अन बोक्स कर लेते हैं यह कुछ इस तरीके का यहां पर काफी अच्छा यह दिया हुआ है इसको वाव यह देख सकते हैं यहां पैकेट में हमारे पास है दो यूनिट पहला है यह चार्जिंग इसका जो अडप्टर है उसके जो फ्रंट में जो लगती है यह इंडिन टाइप दिया हुआ है और इ एक जो आए से करेंगे तो यह उनिभर्सल और भी जगह आप देखे होंगे इस तरीके का भी आता है कोड़ा आप उससे यूज कर सकते हैं नई तो आप यह सास में दिया हुआ है इसको आपको यह इस तरीके से रहके आपको सीदह यहां पर ऐसे फिट करना है यहां यहां द पर थोड़ा से बलकी है तोड़ा सब बड़ा है आप देख सकते मेरे हाथ में नोर्मल एडेप्टर से बड़ा है पलकिन इसके काम भी बढ़ी है दोस्तों मैं वीडियो में सारा कुछ बताऊंगा आप इधर साइड बात करते हैं तो यहां पर आपको कुछ-कुछ दिया और नीचे आपको यहां पर क्यूग चार्जिंग 30W सपोर्ट करता है इसमें भी आपको 30W सपोर्ट करता है यह दोनुग जो आप देख रहे हैं यहां पर आपको 30W सपोर्ट एक USB दिया हुआ है ताइप C ताइप C दो पोर्ट और दो आपको USB देखने को मिल जाएंगे जो मोडल है वह भी लिखा हुआ है यह आउट्पूट कितना देगा वह आपको USB,C1,C2 लिखा हुआ है USB आपको USB देखने को कि दिखने के पता लगा सकते हैं ऐसे इसके दोस्तों आपको 100W इसमें 100W आपको 30W और 30W यह सब कुछ दिया हुआ है दोस्तों यह जो अडप्टर आ यह देखने में भी छोटे होते हैं और यह काफी अच्छे वर्क करते हैं और यह आपको जेतना च्छोटा होता होता है यह आपको कॉंपेक्ट साइज, फास्ट चार्जिंग, हीट इफिसेंसी इसमें आपको जो गेंज टेक्नलोजी दिया हुआ इसमें चीप लगता है प्रसेसर जो कि आपको हाई एफिसेंसी भी देता है, फास्ट चार्जिंग भी देता है और कॉंपेक्ट साइज भी रहता है अगर आपका डिवाइस 45W, 70W, 65W सपोर्ट करता है तो आप इसका मज़ा आराम से ले सकते हैं सूबर फास्ट चार्जिंग इसमें आपको 100W का 4 पोर्ट फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाता है यह आप 4 पोर्ट देख रहे हैं तो आपको टाइप C देखने को मिल जा अगर यह आपका गरम हो जाता है यह ए लिए बन्त हो जाता है और अगर आपका बनेच यह बन्न हो टो सब्सक्राइब लुए को चार्सिंग ड़ने जास को जिए यह पिन इसको यह अलग बनाता है थोड़ा सा और सेप्रेट क्लिप ओन अटेज्मेंट यह आप इधर से निकाल भी सकते हैं और इसका टैरेक्ट आप यूज कर सकते हैं अधर सोकेट में मैकसिमम इसमें आपको 100W का देखने को मिल जाएगा जो कि आपको रिड्यूस चार्जिंग टाइम 34% आपके अधर किसी भी अगर चार्ज करते हैं तो आपको 34% का टाइम यह बचा देगा आप इसमें तीन डिवाइस एक बार में तीन डिवाइस काफी अच्छे से चार्ज कर दिया किसमें आप इन्पूर्ट जो है 220 वाट जाती है जो कि आपकी नूर्मली अपके धर की लेता है ठीक है आप इसे प्लग कर दिये यहां पर आपको 100W और इसमें भी आपको 100W और नीचे आपको दिख रहा है क्यूग चार्जिंग क्यूग चार्जिंग यह 30W सपोट कर करता तो आप ये दोनों से ले सकते हैं ऐसे अनधर को भी भी आ स्मार्टफन अप την रहें तो ठाप सीटी केबल आपको पुछी टोंडेकों सीगतीं हर और से जो कि आप ये आपको दिखा आप उधीक के प्योंग में ले सकते हैं चुर्येशन करता हुं और कैसे इसे अउग कर लेना है जैसे आप नोर्मली इस तरीके से रहेगा इसको आपको यहाँ पर प्लग करना है जैसे मैंने बताया आपको आपको प्लग करने के बाद आपको यहाँ पर ऐसे किक कर दीए तो आप देख सकते हैं आप एक LED वाइट कलर की LED बिलिंक हो गई है अब आपको जो आपक प्रद्वार्ट करते हैं इसी एंडिर करना है इसे अपने स्मार्ट फोन आपको दिखाता हूं कि जैसे मेरा ये फोन अभी 45 वार्ट पे सपूर्ट करता है तो इसे में फार चार्जिंग अप में गया है और यहां पर आपको 13%, 17%, 18%, 20%, 22%, 25%, 28%, 30% जैसे मैंने आपको बताया कि 45W सपोट करता है पलकिन मैं इसे सुपर फास्ट अभी आफ करके रखा हूँ तो आपको मैं 30% यहां पर आप साफ साथ देख सकते हैं या 30% आपको इंडिकेट कर रहा है तो यह 30% अभी कंजूम कर रहा है आप यह 100% यह नहीं सोचे कि 100W है तो आपका फोन हीट हो जाएगा या फिर कुछ भी ऐसा कुछ नहीं होता है आपका फोन जितना कंजूम करना जितना आपके फोन को लेना है उतना ही यह लेगा तो यहां पर देख सकते हैं अगर 30W ले रहा है मेरा स्मार्पोन तो आपको 30W यहां पर देखने को मिल रही है और यह स्मार्पोन काफे एचे तरीके से चार्ज हो रहा है इससे में अपने स्मार्पोन को अपने कैमरा को अपने टैबलेट को अपना लेप्टोप को सब कुछ चार्ज कर सकता हूं आप यहां पर देख रहे हैं यह साइड साइड में इसमें आपको टाइप सी एक और यूज कर सकते हैं इसे बगल में आपको एक बार में आप तीन डिवाइज सेम जैसे आपका जो भी 100 वाट हो 30 वाट हो आप उसे कर सकते हैं और काफी अच्छा और काफी यूज करने में काफी लाइट वेट और काफी मजाने वाला है दोस्तों चलिए वीडियों कमेंट करके जो तो आप कुन साइड यूज करते हैं